नमस्कार दोस्तों, welcome to Dronacharya education study. Friends देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड का 2020 का जो न्यू कट ऑफ मार्क रहने वाला है फॉर the MSc और एमए प्रोग्राम, जो भी सब्जेक्ट में आप अप्लाई किए हो सभी का यहाँ पर हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आप लास्ट तक जरूर देखिएगा जिससे कि आपको सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट पता लग पाएगा। और फ्रेंड्स यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे कि आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ का अपडेट एंड नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सभी कैटेगरी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल हो पाएगा, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन को। तो देखिए फर्स्ट यहाँ पर हम आपको बताएंगे MSc केमिस्ट्री का जो यहाँ पर कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई किए हो, तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रोविजनल मेरिट लिस्ट को लेकर ही यहाँ पर सब कुछ बनाया गया है। जनरल के लिए आप देख सकते हो 55 मार्क्स यहाँ पर रहेगा फॉर the ये फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट कैंडिडेट्स के लिए। तो सेकंड मेरिट लिस्ट में इससे भी कम मार्क जा सकता है, जो कि आपका पॉइंट फाइव या पॉइंट टू फाइव यहाँ पर कम या ज़्यादा हो सकता है। तो ओबीसी का यहाँ पर बात करें तो देखिए 49.25 मार्क्स यहाँ पर रहेगा for the first merit list का यहाँ पर हम केवल बता रहे हैं। एससी के लिए देख सकते हैं 34.50 मार्क रहेगा, एसटी के लिए 32 मार्क्स रहेगा और ईडब्ल्यूएस के लिए 50.75। तो ये हो गया फ्रेंड्स MSc केमिस्ट्री के लिए हम आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, देख सकते हैं MSc फिजिक्स कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर जनरल के लिए 56.75 मार्क्स रहेगा, ओबीसी के लिए 53.25 मार्क्स और एससी के लिए 41.25, एसटी के लिए 36.50 रहेगा, ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगा 51.50 मार्क्स रहेगा। तो ये हो गया फ्रेंड्स MSc फिजिक्स के लिए। फिर यहाँ पर देख सकते हैं MSc मैथमेटिक्स के लिए यहाँ पर देखें तो जनरल के लिए 52.75 मार्क्स, ओबीसी के लिए 49 मार्क्स, एससी के लिए 40.75 और देखिए एसटी के लिए रहेगा 35.75, ईडब्ल्यूएस का यहाँ पर देखें तो 42.75। तो फ्रेंड्स ये हो गया फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट का हम यहाँ पर केवल बात कर रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर बात करें तो देखिए MSc एनवायरमेंटल साइंस कैंडिडेट्स के लिए जनरल के लिए 53 मार्क्स यहाँ पर रहेगा for the first merit list में, ओबीसी के लिए 46.25 मार्क्स रहेगा, एससी के लिए 42.50, एसटी के लिए 42.25 मार्क्स और ईडब्ल्यूएस के लिए 44.25 मार्क्स रहेगा फॉर the EVS के लिए, जो एनवायरमेंटल साइंस के लिए यहाँ पर बताया रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें तो देखिए MSc जियो इन्फॉर्मेटिक्स कैंडिडेट्स के लिए तो यहाँ पर देखो जनरल के लिए 52 मार्क्स रहेगा, ओबीसी के लिए 46.50। तो ये फ्रेंड्स प्रोविजनल मेरिट लिस्ट को लेकर सब कुछ बनाया गया है, हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। तो ये फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट का है। एससी के लिए देख सकते हैं 32 मार्क्स रहेगा, एसटी के लिए 27.25 और ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगा 33.75 मार्क्स यहाँ पर रहेगा।
यहाँ पर नेक्स्ट बात करें तो एमए का यहाँ पर आ गया है। एमए जियोग्राफी का यहाँ पर बात करें तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए 56.25। तो देखिए यहाँ पर हम कैसे बना है, सीट मैट्रिक्स के हिसाब से ही सब कुछ बनाया गया है, जितना भी सीट है उसी के हिसाब से। तो फर्स्ट यहाँ पर जनरल कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होता है, फिर बाद में आपका रिजर्वेशन का होता है। तो ओबीसी के लिए 46.50 मार्क्स रहेगा, एससी के लिए 39 मार्क्स रहेगा, एसटी के लिए 44.75 मार्क्स रहेगा और ईडब्ल्यूएस के लिए 50.5 मार्क्स यहाँ पर रहेगा। फिर यहाँ पर नेक्स्ट बात करें तो देखिए MA in the English, यहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई किए हो जनरल के लिए 48.50 मार्क्स, ओबीसी के लिए 37.75 रहेगा, एससी के लिए 24.25 मार्क्स, एसटी के लिए 43.75 और ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगा 33.25 मार्क्स यहाँ पर जाएगा। यहाँ पर नेक्स्ट देखो MA in the political science जो कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई किए हो जनरल के लिए 53 मार्क्स रहेगा, ओबीसी के लिए 44.50 मार्क्स जाएगा और एससी के लिए 34.75 और एसटी के लिए 37.50, ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगा 40.75 मार्क्स यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर बात करें तो friends MA in the mass communication यहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई किए हो जनरल कैंडिडेट्स के लिए 49 मार्क्स, ओबीसी के लिए 42.50 मार्क्स, एससी के लिए 29.25 मार्क्स, एसटी के लिए रहेगा 25.25 मार्क्स और देखिए ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 43.25 मार्क्स। तो यहाँ पर आप सब कुछ चेक कर सकते हो। यदि फ्रेंड्स आपको इस वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एमकॉम यहाँ पर जो कॉमर्स कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर देखें तो जनरल के लिए 43.75 मार्क्स रहेगा, ओबीसी के लिए 39 मार्क्स रहेगा, एससी के लिए 27 पॉइंट यहाँ पर 25 यहाँ पर आएगा फ्रेंड्स, एसटी के लिए 28.25 मार्क्स रहेगा, ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगा 34.25 मार्क्स रहेगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट देखो तो एमबीए कैंडिडेट्स के लिए जो बिजनेस यहाँ पर बोल रहा है एमबीए कैंडिडेट्स के लिए जनरल के लिए 55.75 मार्क्स रहेगा, ओबीसी के लिए 49.5, एससी के लिए 41.25, एसटी के लिए 31.50 और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर जाएगा 55.25 मार्क्स यहाँ पर जाने वाला है। तो यहाँ पर एमबीए का हम बता दिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम MSc और MA का हम सब कुछ बता दिए हैं, जो भी सब्जेक्ट यहाँ पर आप अप्लाई किए हो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। फ्रेंड्स आपको इस वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस का अपडेट एंड नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो thank you friends, thank you for watching. Please like share and subscribe.